मद्यप्रदेश में 8 जुलाई से विधानसवा का सत्र शुरू होने जा रहा है और इस दोरान सत्ता पक्ष के तल्क तेवर देखने को मिल सकते हैं सत्ताधारी दल के विधायक अरदीब सिंग डंग का कहना है कि इस बार सत्र के दोरान कॉंग्रिस आक्रामक मोड में रहेगी जबकि बीजेपी डिफेंसिव मोड पर नजर आएगी डंग ने आरुप लगाया कि पूर्व की शिवरात सरकार ने कुछ किया नहीं लहाजा उनके पास कॉंग्रिस की शे महीने की सरकार को घेडने का हक नहीं बनता जनता को यह इश्वास है कि जो कमलनाजी ने वचन पत्र में जो शब्द कहे थे वो 100% निभाने के लिए तयार है कांग्रिस जो काम करें उसके लिए तो अठेक के मोड में ही रहेगी क्यों डिपेंज तो वो करें जिसने काम ना करा हूँ और मैं मानता हूँ कि कमलनाजी के नेतरत में अच्छे अभी काम हो रहे हैं